एक कहावत कही जाती है कि जो गरजते हैं वो बरसते नहीं हैं। बृजभूषण शरण सिंह लगातार गरज रहे थे, लेकिन 24 घंटे के अंदर अंदर जैसे ही विनेश फोगाट जुलाना में एंट्री करती है और जुलाना में जिस तरीके से विनेश फोगाट का welcome किया गया, और कल विनेश अपने ऑफिस का जुलाना के अंदर उद्घाटन भी करने वाली है, और जब नामांकन करने जाएगी तब तो बहुत बड़ी भारी रैली होगी। लेकिन इस बीच में जब यह खबर आई कि विनेश फोगाट congress ज्वाइन कर रही है, एक शख्स जबरदस्त तरीके से एक्टिव हो गया। उसका नाम था बृजभूषण शरण सिंह। और अनाप शनाप बयानबाजी, ऐसी ऐसी बयानबाजी कि जिसको किसी भी बहन बेटी के लिए बिल्कुल नहीं कहा जाना चाहिए, लेकिन बृजभूषण शरण सिंह ने वो तमाम तरीके की बयानबाजी की। और अब जब BJP को ऊपर तक खबर पहुंची कि हरियाणा में बृजभूषण शरण सिंह का अगर पैर भी रखा गया तो यहां पर कोहराम मच जाएगा, और इसीलिए यह हुआ कि बृजभूषण शरण सिंह की अब नो ENTRY हो गई है। एक खबर मैं आपको पुख्ता बता रहा हूं, दूसरी खबर की मैं एडवांस में आपको जानकारी दे रहा हूं। BJP ने अभी पुख्ता तौर पर जो खबर आई है, BJP ने बृजभूषण शरण सिंह के ऊपर ब्रेक लगा दी है। कहा है कि अपनी जुबान को लगाम में रखो। बजरंग पूनिया और विनेश फोगाट, इन पर कोई बयानबाजी आपको नहीं देनी है, यह बृजभूषण शरण सिंह ने कहा है। और अब पूरी तरीके से BJP बैकफुट पर आ गई है। बृजभूषण शरण सिंह को चुप करा दिया गया है और ये खबरें तमाम चैनलों पर लगातार चलवाई जा रही है। क्यों चलवाई जा रही है आपको पता है? इसलिए चलवाई जा रही है ताकि हरियाणा के गांव देहात तक ये खबर पहुंच जाए कि बृजभूषण यहां पर नहीं आ रहा है। दरअसल देखिए आप, जिन लोगों को हरियाणा के बारे में पता नहीं है वो लोग आकर के हरियाणा के चुनाव को तय करने की कोशिश कर रहे हैं। हरियाणा में जब किसान आंदोलन को लेकर के अनाप शनाप बयानबाजी करने वाले और किसानों पर लाठी चलवाने के आदेश देने वाले नेताओं को गांवों के अंदर नहीं, नहीं घुसने दिया जा रहा, तो किस हैसियत से, किस एंगल से बृजभूषण शरण सिंह को कोई गांव में घुसने देगा, हरियाणा में घुसने देगा? हरियाणा के अंदर वो कोहराम मचता जिसको बृजभूषण शरण सिंह शायद उम्र भर याद रखता। मैं हरियाणा से आता हूं, इसलिए मैं साफ तौर पर इस बात को बता रहा हूं, हरियाणा में दो चीजों को लेकर के कॉम्प्रोमाइज नहीं होता है।
पहली चीज कि कोई किसी बहन बेटी को अगर कोई कुछ कह दे तो इससे ऊपर कुछ नहीं है, फिर सब खत्म। अगर बहन बेटी के बारे में किसी ने कुछ कह दिया तो फिर कुछ भी नुकसान हो जाए, कितना भी नुकसान हो जाए, सब सहन कर लेंगे, लेकिन उस बोलने वाले को नहीं बख्शेंगे। ये एक फॉर्मूला रहा है। हरियाणा के जमीनी मिजाज को अगर आप टटोलेंगे तो आपको ये बात, चाहे आप दक्षिणी हरियाणा में जाइए, चाहे उत्तरी हरियाणा में जाइए, कहीं पर चले जाइए, कोई सी बेल्ट में चले जाइए, ये नहीं है कि केवल जाटलैंड में ही है। आप अहिरवाल क्षेत्र में चले जाएंगे वहां पर भी, जाटलैंड में चले जाएंगे आप वहां पर भी। अगर बहन बेटी के बारे में जिसने कुछ बोला तो फिर खत्म, बात खत्म, फिर, फिर चाहे कितना भी नुकसान हो, फिर वहां पर तो बात ही खत्म। और दूसरी बड़ी बात यह कि अगर हमारे बड़े बुजुर्ग को किसी ने कुछ कह दिया तो फिर तुम चाहे जितने बड़े तीस मारखा हो, तुमसे फिर भिड़े बगैर मानेंगे नहीं। मतलब कि अब इस चीज को दो तरीके से समझिए। बड़े बुजुर्ग को यानी किसानों को किसान आंदोलन के दौरान अनाप शनाप बातें जिस जिसने कही, आपने देखा क्या हाल हुआ। किसान आंदोलन का विरोध करने वाले या किसानों के बारे में अनाप शनाप करने वाले घुस नहीं पा रहे। आगे एक वीडियो आपको दिखाऊंगा। और अब ये बृजभूषण शरण सिंह पहुंचना चाहते थे और इन्होंने तो दोनों काम कर दिए। किसान आंदोलन पर भी जो है वो कुछ ना कुछ इनके थी बयानबाजी, उसको चलो एक बार फिर के लिए फिर भी माफ कर देते लोग, लेकिन बहन बेटियों के बारे में देखिए क्या क्या कहा। ये कह रहे हैं ये जो विनेश फोगाट है पैसे लेकर के, अब यकीन नहीं करेंगे, पैसे लेकर के, कमाल की बात है ना, पैसे लेकर के सेटिंग करके तब बोल रही है। अब विनेश फोगाट इतनी जो है वो कम हैसियत की, या मैं और शब्द तो इस्तेमाल नहीं करूंगा, खैर वो नहीं है कि वो congress के या किसी और के पैसे की मोहताज है, पूरी दुनिया में नाम है और वो किसी के पैसे से बिकेंगी क्या। लेकिन इनकी बयानबाजी सुन लीजिए।
क्या आपके पास इतना ताकत नहीं थी कि एक तमाचा मेरे मुंह पर मारती? वो भी दिल्ली जैसे स्थान पर आपका कौन क्या करता? हंगामा नहीं कर सकती थी, बोल नहीं सकती थी। आप दो साल बाद आएंगी, तीन साल बाद आएंगी, योजना बना करके आएंगी, इशारे पर आएंगी, पेमेंट पर आएंगी। इनको पैसा दिया गया है।
और इनकी बातें यहीं नहीं खत्म होती है। ये कहते हैं कि तुम चुनाव ये ओलंपिक के अंदर पदक जीती हो तो वो भी चीटिंग करके जीती। मतलब जिसने दुनिया के चार बार की वर्ल्ड चैंपियन, जो बयासी मैच अपने हारी नहीं किसी से, लगातार बयासी मैच जो लड़की नहीं हारी, जो महिला चैंपियन नहीं हारी, उस चैंपियन को हराने का काम विनेश फोगाट ने किया। उसको धूल चटाने का काम, उसको हराने का काम विनेश फोगाट ने किया। और ये कह रहे चीटिंग करके जीती हो। अब ये एक एक चीज इनकी गांव तक पहुंच गई थी, एक एक रिपोर्ट इनकी गांव तक पहुंच गई थी और इसीलिए गांव के लोग तैयार बैठे थे। अब मैं आगे कुछ तो नहीं कहूंगा कि क्या-क्या तैयारी थी, बाकी आप समझ ही सकते हैं कि क्या-क्या तैयारी गांव के लोग करके बैठते हैं, और राकेश टिकैत ने बहुत बार बताया है। तो बात यह है कि हरियाणा का जो जमीनी मिजाज है उसको जाने परखे बगैर बृजभूषण शरण सिंह को जिसने भी हवा दी थी, जिसने भी कहा था कि बृजभूषण शरण सिंह अगर काउंटर करेगा तो शायद कुछ अच्छा हो जाएगा, और इसीलिए इनके टीवी चैनलों पर इंटरव्यू चलने लगे। ऐसा सहनसे वा-, सहनसा वाला, ऐसा राजा वाला रूप जो है इनका दिखाया जाने लगा। लेकिन फिर एकदम से नीचे आ गए साहब। क्यों? क्योंकि ऊपर से चाबुक चला, हंटर चला कि ये जमीन पर जो भाप निकल रही है, हरियाणा में जो जमीन पर जो भाप निकल रही है वो BJP को एकदम भस्म कर सकती है। जो कुछ सीटें आ सकती है वो सीटें भी नहीं आएंगी। ऐसा हाल हो जाएगा कि लोग घुसने नहीं देंगे और इस तरीके से विरोध हो जाएगा कि बुरा हाल हो जाएगा। अभी आपको एक तस्वीर दिखाता हूं मैं। आ हाल के अंदर ज्ञानचंद गुप्ता वो गए थे अपना प्रचार प्रसार करने के लिए, लेकिन घुसने नहीं दिया। मुर्दाबाद मुर्दाबाद। गाड़ी से पैर उतर, गाड़ी से खिड़की खोल करके पैर नीचे रखना तो दूर की बात, शीशा भी नहीं उतार पाए। देखिए जरा। तो बजरंग पुनिया और विनेश फोगाट के खिलाफ आप बताइए कि बयानबाजी जो लगातार कर रहे हैं बृजभूषण, उनका क्या हाल होता जब ज्ञानचंद गुप्ता का ये हाल है। मुझे लगता है कि ज्ञानचंद गुप्ता को भी एक बार फोन करके बृजभूषण शरण सिंह को सही सही जानकारी बता देनी चाहिए कि भाई जमीन पर स्थिति ये है, बृजभूषण जी आप आना चाहते तो आपका स्वागत है, एक बार बता देना चाहिए। वो कहते हैं कि किसी को जो है धोखे में नहीं रखना चाहिए, एक बार जरूर बता देना चाहिए। देखिए कोई आपत्ति नहीं है, कोई भी नेता दुनिया में किसी भी कोने में जाकर के प्रचार कर सकता है। तो हरियाणा कोई ऐसी अछूत चीज नहीं है कि वहां पर BJP के लोग नहीं जा सकते, बिल्कुल जा सकते हैं। लेकिन देखिए हरियाणा के लोग मुंहफट टाइप के लोग होते हैं, मतलब कोई अंदर मैल रखते नहीं है, जो है वो बोल देंगे और बाकी जो है वो जगह पर तोल करके, नफा नुकसान देख करके, बड़ा छोटा कद देख करके कि हाँ तो ये तो बहुत बड़ा आदमी है, ये कल बहुत बड़ा नेता है, बहुत नाप तोल करके आदमी जो है वो अपने अल्फाजों का इस्तेमाल करते हैं। लेकिन हरियाणा में ऐसा नहीं। हरियाणा में यह है कि तुरंत का तुरंत हिसाब किताब। और ये बृजभूषण शरण सिंह ने तो बजरंग पुनिया की पत्नी को लेकर के अपमानजनक बात कह दी। इन्होंने बजरंग पुनिया को लेकर के कह दिया कि बजरंग ने अपने फायदे के लिए अपनी पत्नी का इस्तेमाल किया।
बजरंग पुनिया भी चैंपियन आदमी है, मतलब इतनी गैरत की बात क्यों कहते हो आप? और बातें बताइए, और बातें करिए, और आपने क्या किया वो अपना काम गिनवाइए। दूसरे को नीचा दिखा करके, दूसरे को जो है वो फंसा करके या दूसरे के बारे में कुछ उल्टा सीधा बोल करके हरियाणा के लोग आपको स्वीकार कर लेंगे, अगर आप ये सोच रहे हैं तो एक बार BJP को इनको चुनाव प्रचार में उतार देना चाहिए। इन्होंने अपनी इच्छा भी जाहिर की थी, इन्होंने कहा था कि अगर पार्टी कहेगी तो मैं जाने के लिए तैयार हूं, लेकिन देखिए साहब, पार्टी ने दिखा दी नो ENTRY. मैं आपको बता रहा हूं, आज, आज की तारीख आप नोट करके रखिए, आज जो है वो 9 तारीख है, 9 सितंबर, 9 सितंबर की तारीख है। 4 अक्टूबर को वोटिंग होगी, 8 अक्टूबर को गिनती होगी। 8 अक्टूबर को पता चल जाएगा किसकी कितनी सीट आई है, सरकार किसकी बन रही है। लेकिन इस बीच में एक चीज जो मुझे लगता है बिल्कुल नहीं होगी, और वो ये कि बृजभूषण शरण सिंह को BJP चुनाव में नहीं उतारेगी। ये पहली खबर तो मैंने आपको बताई थी कि उनके बयान पर लगाम लगवा दी है, लेकिन दूसरी खबर जो मैं आपको बता रहा हूं वो ये कि बृजभूषण शरण सिंह को BJP हर हाल में अब नो ENTRY लगा करके उनके लिए रखेगी। बृजभूषण शरण सिंह अगर चाहें तो भी वो नहीं आ पाएंगे, ये बात आप मान करके चलिए। और बृजभूषण शरण सिंह के बारे में महिलाएं क्या कह रही हैं, एक बार जरा छोटा सा सैंपल मैं आपको दिखा देता हूं।
आज भी मेरे दिल में ऐसी टीस है, अगर मुझे बृजभूषण मिल जाए मैं उसको घसीट दूं रोड पर लाके और लत्ता तुम्हारा हरियाणा के सामने, हरियाणा वाली औरतों के सामने, बेटियां के सामने अगर आज बृजभूषण आता है तो हम उसको लातों से मारे, उन्होंने तो हमारी बेटियों को हाथों से घसीटा था।
तो बृजभूषण शरण सिंह का स्वागत करने के लिए गांव के लोग तैयार बैठे हैं। अब BJP के पास में ये चांस है कि वो बृजभूषण शरण सिंह का स्वागत करवाना चाहते हैं या इस चुनाव से उनको दूर ही रखना चाहते हैं, ये तो वो लोग तय करेंगे। बड़े लोग हैं, बड़े लोग तय करेंगे। लेकिन गांव के लोगों ने तय कर लिया। और गांव के लोग ऐसा नहीं है कि अपना मन मोल भाव जो देख करके बदलते हो, मैंने आपको बता ही दिया। तो बहरहाल बृजभूषण को लेकर के मैं पुख्ता तौर पर इस बात को कह सकता हूं कि BJP इतना रिस्क नहीं लेगी कि बृजभूषण शरण सिंह को मैदान में उतार दे। ऐसा नहीं कि कोई बृजभूषण शरण सिंह को कोई चोट पहुंचा देगा, चोट बिल्कुल नहीं। गांव के लोग, अब मैंने कल ही आपको एक वीडियो दिखाई, आज सुबह एक वीडियो दिखाई जिसमें श्रुति चौधरी को BJP गांव के लोग कह रहे हैं कि हम लड़ाई नहीं करेंगे, झगड़ा नहीं करेंगे, हम वोट की चोट करेंगे। तो गांव में अब बहुत ताक-, जो है समझ आ गई है। अब ये नहीं है कि केवल जो है वो लोग ताकत का ही प्रयोग कर रहे हैं, अब दूसरी ताकत का भी प्रयोग लोग कर रहे हैं, और वो लोकतंत्र में उंगली की ताकत होती है। तो BJP मुझे नहीं लगता कि ये चांस कहीं से लेना चाहे। अब अगर BJP ये चांस लेकर के अपना जो है वो झंडा बुलंद करना चाहती है, तब BJP को भला कौन रोक पाएगा। बाकी आप लोग समझदार हैं ही, आप लोग बताइए कि आप क्या सोचते हैं, क्या होना चाहिए और क्या नहीं होना चाहिए। नीचे कमेंट बॉक्स में अपनी राय लिख करके जरूर बताइए। इस वीडियो को शेयर कीजिए, लोगों तक पहुंचाइए, और इसी तरह की तमाम खबरों के लिए online news india को सब्सक्राइब कीजिए। आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।